Subject Go में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं Subject Go. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। Subject Go में आज हम microsoft word में जानेंगे कि कैसे आप इसमें कोई फाइल आपने तैयार कर लिया है तो किस तरह से आप जो है उस फाइल के अंदर कोई कस्टम watermark लगाना चाहे तो कैसे लगा सकते हैं खुद के कस्टम watermark. तो चलिए जानते हैं। तो देखिए microsoft word में कस्टम watermark लगाने के लिए सबसे पहले अपने फाइल को ओपन कीजिए और यहाँ पे मैंने एक फ़ाइल बना रखा है, यहाँ पे कुछ मैंने हिंदी में टाइप कर रखा है। अब मुझे यहाँ पे कस्टम watermark लगाना है। तो सबसे पहले जानते हैं कि watermark होता क्या है। watermark एक टेक्स्ट या फिर एक फ़ोटो होता है जो हम पेज पे हाइड करके लगाते हैं, जो हल्का दिखता है। पेज पे पूरी तरह से नहीं दिखेगा, हल्का दिखेगा, क्योंकि पेज पे कुछ भी लिखा हुआ है तो वो नहीं छिपेगा, वो पीछे से जो है हल्का सा दिखता है, तो उसे हम कहते हैं watermark. तो जैसे ही microsoft word आप ओपन कर लेते हैं 2007 या कोई भी वर्जन, तो तरीका बिल्कुल सभी में सेम होता है। 2007 से ऊपर जो भी वर्जन आप यूज़ करें तो उसके लिए आपको देखिए यहाँ पे आप रहेंगे होम में, उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पे पेज लेआउट में। इसमें जब आप क्लिक कर देते हैं तो इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे आइए पेज बैकग्राउंड ब्लॉक, इसके अंदर आएंगे तो तीन चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए दिया है watermark, इस पर क्लिक कीजिए। अब इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से कोई भी watermark चुन सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ये कुछ यहाँ पे इस तरह से। अब कस्टम watermark लगाना है, यानी कि खुद का हमें watermark लगाना है, तो watermark के अंदर हम कोई फ़ोटो लगा सकते हैं, कोई कंपनी का नाम दे सकते हैं, अपना नाम दे सकते हैं, या फाइल में जो भी टेक्स्ट हम देना चाहें वो दे सकते हैं कस्टम watermark के अंदर। तो यहाँ पे नीचे देखिए लिखा है कस्टम watermark, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं कस्टम watermark पे, तो आपके सामने ये विंडो खुलता है। यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आप watermark में क्या यूज़ करना चाहते हैं, कोई फ़ोटो या टेक्स्ट। तो मैं यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ टेक्स्ट, यानी कि कोई भी टेक्स्ट लिख के watermark के तौर पे लगाऊंगा। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए टेक्स्ट watermark, इस पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने ये ऑप्शन यहाँ पे सभी शो हो गए। यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे लैंग्वेज, तो लैंग्वेज में यहाँ पे इंग्लिश ही रहने देना है। टेक्स्ट में यहाँ पे आपको चेंज करना है, यहाँ पे आपको जो भी watermark में नाम देना चाहते हैं वो लिखिए। जैसे मैं लिख देता हूँ Subject Go, मैंने यहाँ पे दिया Subject Go. और उसके बाद यहाँ पे फ़ॉन्ट का स्टाइल कह रहा है चुनने के लिए, तो फ़ॉन्ट का स्टाइल यहाँ से आप चाहे तो चुन सकते हैं, जो भी स्टाइल आपको पसंद है। जैसे कि मैं ये स्टाइल यहाँ पे ले लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है साइज, साइज जो है मैं ऑटो छोड़ देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे कलर, तो कलर में जो है मैं यही रहने दूंगा, अभी कलर यहाँ पे कोई भी नहीं चुनूंगा, अभी पहले आपको एक बार चेक करा देता हूँ। उसके बाद लेआउट में यही है और यहाँ पे सीमेंट ट्रांसपेरेंट है। उसके बाद करते हैं यहाँ पे अप्लाई और क्लोज़। अब देखिए यहाँ पे एक watermark यहाँ पे पीछे लग गया है। अब पेज पे ध्यान से देखिए, ये लिखा हुआ है सब्जेक्ट और गो। चलिए मैं पेज को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ।
देखिए यहाँ पे पेज पे लिखा हुआ है Subject Go, इस तरह से देख सकते हैं। अब मैं फिर से यहाँ पे पेज लेआउट में क्लिक करके यहाँ पे जाऊँगा watermark और यहाँ पे कस्टम watermark पे क्लिक करके अब मैं इसमें थोड़ा सा और फॉर्मेट कर देता हूँ। ये तो मैंने टेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है Subject Go. अब मैं इसमें कलर चुन लेता हूँ, थोड़ा सा कलर मैं चुनता हूँ हल्का ब्लू, जैसे कि ये वाला ब्लू, और यहाँ पे सेमी ट्रांसपेरेंट है, इसे मैं ऐसा ही रहने देता हूँ, या अगर इसको मैं हटा दूँ यहाँ पे तो देखिए ये इस तरह से आएगा। Subject Go देखिए यहाँ पे पीछे देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे हाईलाइट होके आया। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ सेमी ट्रांसपेरेंट और अप्लाई तो ये थोड़ा सा और हाइड हो जाता है। देखिए ये हाइड हो गया इस तरह से, और क्लोज करते हैं तो देखिए इस तरह से जो है watermark आप लगा सकते हैं। उसके बाद फिर से यहाँ पे जाते हैं watermark पे और यहाँ पे चुनते हैं कस्टम watermark. अब इसके अंदर यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन और यहाँ पे दिया हुआ है ऑटो। ऑटो में जाके यहाँ से आप जो है चेंज कर सकते हैं साइज कितना आपको रखना है। और अगर आप यहाँ पे लेआउट में चेंज करना चाहें तो ये हॉरिजॉन्टल कर देते हैं। अभी ये डायगोनल में है, हॉरिजॉन्टल में देखिए बिल्कुल सीधा आएगा। और ओके करते हैं। कलर में जो है कलर हम चुन लेते हैं, यहाँ पे कलर हम रेड दे देते हैं इसे और अप्लाई क्लोज। तो देखिए रेड कलर में ये इस तरह से watermark यहाँ पे आ गया। अब इस watermark को आप सेलेक्ट नहीं कर सकते, इसमें कोई भी काम नहीं कर सकते हैं आप, ठीक है। इसमें जब भी काम करना पड़ेगा आपको watermark में तो उसके लिए आप यहीं से कर सकते हैं watermark के अंदर यहाँ पे क्लिक करके। अगर पेज पे आप क्लिक करके सोचेंगे कि मैं इसको सेलेक्ट करके डिलीट करूँ या कुछ भी करूँ तो ये यहाँ पे कोई भी काम नहीं करेगा। और फाइल में जो भी चीज़ आपने टाइप कर रखा है, जो भी आपने लिखा है, वो भी इसी तरह से यहाँ पे रहेगा। ये जो watermark है ये देखिए पीछे लगा रहता है, पेज के पीछे। देखिए मैंने यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट लिख रखा है व्हाट्सअप के बारे में, ये यहाँ पे जो भी टेक्स्ट है आपका टेक्स्ट फोटो वैसा ही रहेगा, ये पीछे से watermark जो है दिखता है फाइल पे, तो इसे हम watermark कहते हैं, यानी कि एक पहचान के तौर पे डाला जाता है। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे कंपनी में जब कोई फाइल तैयार हो जाता है तो उस कंपनी का नाम जो है पेज के पीछे से जो है हल्का सा दिखता है, तो वो इसी तरह से जो है लगाते हैं। वही यहाँ पे हम जो है सीख रहे हैं watermark, ठीक है, तो उसे जो है watermark कहते हैं। अब सीखते हैं कि इस watermark को अगर आपको रिमूव करना हो यानी हटाना हो तो हटाएंगे कैसे। तो हटाने के लिए भी बहुत आसान है, पेज लेआउट में जाना है और उसके बाद यहाँ पे watermark पे क्लिक करके यहाँ पे नीचे देखिए आ रहा है रिमूव watermark, इस पर क्लिक कीजिए, या फिर आप यहाँ पे कस्टम watermark में जाइए और यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन है नो watermark, इस पर क्लिक करके और अप्लाई कर दीजिए। ओके, देखिए तो देखिए watermark जो है ये हट चुका है। इस तरह से आप जो है हटा सकते हैं। एक तरीका और है इसे हटाने का कि आप सिंपल watermark में यहाँ पे जाइए और यहाँ पे नीचे आता है कस्टम के नीचे रिमूव watermark, इस पर क्लिक कर दीजिए तो अपने आप हटा देगा तुरंत ही। तो इस तरह से आप जो है microsoft word में आसानी से watermark लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं और हटाना चाहे तो हटा भी सकते हैं।
Subject Go में आज हमने सीखा कि microsoft word फ़ाइल में watermark कैसे लगाते हैं, कस्टम watermark, और किस तरह से हम जो है कस्टम watermark को मैनेज कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं या हटा सकते हैं। Subject Go के इसी तरह से आने वाले नए वीडियो सबसे पहले देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने Subject Go चैनल Subscribe नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए Subscribe बटन पर क्लिक करके Subject Go चैनल Subscribe कर लीजिए और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाएँ। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को Like कीजिए, फॉलो कीजिए। और अगर अभी तक आपने Subject Go वेबसाइट पे विजिट नहीं किया है तो Subject Go dot com website पे विजिट कीजिए, वहाँ पे और भी बहुत सारे वीडियो आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं। और देखते रहिए Subject Go और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you.